हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं राहुल सर और आज हम आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आए हैं। अगर आप एक एसएससी के स्टूडेंट हैं तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि SSC CHSL क्या है, इसकी तैयारी कैसे करेंगे और साथ ही साथ इसमें कौन-कौन सा पोस्ट आता है, इसकी योग्यता क्या चाहिए, क्या होनी चाहिए, इसमें कितनी सैलरी, इसका सिलेबस क्या होगा और सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा। इन सारे सवालों का जवाब सीधे सीधे कहिए कि अगर आप SSC CHSL का फॉर्म डाले हैं, जैसा कि आ चुका है, ठीक है, तो आपको ये वीडियो देखना बहुत जरूरी है कि सर ये है क्या, इसमें किस तरह से इसमें हम 100% रिजल्ट ले सकते हैं। तो साथ ही साथ ये सारे टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे। सीधे सीधे बोले कि ये कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल का एक एग्जाम है और एसएससी का सबसे प्रमुख अंग है और इसमें आपको मंत्रालय में नौकरी लगेगी। और हम हर एक टॉपिक पर आज डिस्कस करने वाले हैं कि भाई इसमें कौन-कौन से पोस्ट आते हैं, समझिए इस चीज को, इसमें कौन-कौन से पोस्ट आते हैं, इसकी योग्यता क्या होनी चाहिए फॉर्म भरने के लिए, सैलरी कितना मिलेगा, सिलेबस क्या होगा और सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा। मतलब A to Z complete knowledge हम आपको सीएचएसएल के ऊपर बताने वाले हैं हर एक चीज। जैसा कि हमने बोला कि ये कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल का ये एग्जाम है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, इस चीज को हम करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये सवाल, इसके ऊपर और भी कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। सैलरी क्या होगा, एग्जाम में प्री में कौन-कौन से, मतलब कितना क्वेश्चन कहां से पूछा जाएगा, मेंस में कितना पूछा जाएगा, कट ऑफ क्या होगा, कौन-कौन से पोस्ट हैं, कौन पोस्ट की कितनी सैलरी और कौन सा पोस्ट आपके लिए बेहतर होगा, ठीक है। चलिए, तो जैसा कि आपको पता है कि सैंतीस हजार, सॉरी, सैंतीस सौ कुछ वैकेंसी इस बार 2024 में आया है और इसीलिए हमने यहाँ लिख भी दिया है SSC CHSL 2024, लगभग 3714 पोस्ट आपको आया है। तो बात करें सिलेबस की, तो देखिए सिंपल बात है, सिलेबस एकदम नॉर्मल है जो एसएससी में होना चाहिए। आपसे मैथ पूछेगा, आपसे रीजनिंग पूछेगा, आपसे GK और जीएस जिसको जीए बोलते हैं हम लोग, और साथ ही साथ आपको इंग्लिश पूछेगा और थोड़ा सा आपको कंप्यूटर का नॉलेज भी होना चाहिए ये SSC CHSL में। इसी को हम लोग बोलते हैं एलडीसी, लोअर डिवीजन क्लर्क। इसमें तीन पोस्ट हैं, वो सारे डिस्कशन हम अभी करेंगे। पोस्ट की बात करेंगे तो इसमें कुल तीन पोस्ट हैं। साथ ही साथ ये मंत्रालय वाला नौकरी है जी, बस आप जूनियर लेवल के रहोगे, सीजीएल वालों से नीचे रहोगे आप, ठीक है। सिंपल बात करें, इसमें कितने पोस्ट हैं, तीन पोस्ट है। योग्यता की बात कह रहा है तो सिंपल एक लाइन में मैं ऊपर ऊपर बताऊं कि इसकी योग्यता ट्वेल्थ पास होनी चाहिए और एक और योग्यता होना चाहिए कि आपकी उम्र जो है वो कम से कम 18 वर्ष तो होनी ही चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ बात करें सैलरी की, जी हाँ सैलरी की बात अगर करें तो नॉर्मली इसकी सैलरी थर्टी थाउजेंड प्लस ही होगी। मोटी मोटी बात कर रहा हूं मैं, बाकी वो हर एक चीज पर एक एक कर करके पूरा डिस्कशन करेंगे। प्रमोशन, प्रमोशन प्रत्येक तीन वर्ष में, ठीक है, प्रत्येक तीन वर्ष में आपका प्रमोशन होगा। सवाल है सर कैसी नौकरी है? बहुत ही रिस्पेक्ट वाली नौकरी है और ये आपका सी लेवल का, ग्रुप डी नहीं ग्रुप सी लेवल का जॉब है और मंत्रालय में आपको नौकरी लगेगी, जहां सी सीजीएल वाले होंगे वहीं आप रहोगे। वो अलग बात है वो आपके सीनियर होंगे और आप उनके जूनियर होंगे। तो बात यहां तक समझ में आई। इन सारों सारे सवालों का भी और हम जवाब देने वाले हैं। चलिए एग्जाम का पैटर्न देखते हैं। जैसे मान लीजिए आप सीएचएसएल की तैयारी करने वाले हैं, क्योंकि फॉर्म आ गया सैंतीस सौ चौदह, हाँ शायद सैंतीस सौ चौदह, ठीक है ना, सीटें हैं सीएचएसएल में। तो आप बात करें कि सर इसका एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है, ठीक है। चलिए तैयार हैं इसके लिए आप लोग? हाँ सैंतीस सौ बारह सीट है, सॉरी। चलिए तो बात करें एग्जाम पैटर्न का, तो हम आपको बताते हैं कि इसमें दो एग्जाम होगा जी, एक आपका प्री होगा और एक आपका मेंस होगा। चलिए आइए सीखिए, प्री में कैसा रहेगा, मेंस में कैसा रहेगा। अभी फिलहाल जो हम टीआरई वन यानी प्री की बात करें तो प्री में जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज के 25 सवाल और दो दो नंबर के होंगे तो 25 दूनी 50 नंबर आएगा। जनरल इंटेलिजेंस जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है ना, और एक ये आपका REASONING हो गया 25 सवाल दो दो नंबर के 50 नंबर। मैथ की बात करें, बेसिक अरिथमेटिक स्किल होगा और थोड़ा बहुत एडवांस भी रहेगा। यहां से भी मैथ के भी 25 सवाल दो दो नंबर के 50 नंबर। और जनरल अवेयरनेस जी जी ए जिसको बोलते हैं, GK/GS का कंबाइंड रहेगा, 25 सवाल दो दो नंबर के 50 सवाल। लेकिन सबसे बड़ी समस्या कि ये 100 सवाल आपको 60 मिनट के अंदर सॉल्व करने। एक बार आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये 60 सवाल आपको 100 मिनट, सॉरी 100 सवाल आपको 60 मिनट के अंदर सॉल्व करना है, ठीक है। आप अगर आपका प्री होता है तो आप फिर किसका पेपर दोगे, मेंस का पेपर दोगे। सिंपल समझिए, 25 क्वेश्चन मैथ से, 25 क्वेश्चन REASONING से, 25 क्वेश्चन, सॉरी पहले 25 इंग्लिश, REASONING, मैथ और GK/GS, 25 चक सौ, सारे सवाल दो दो नंबर के होंगे। यानी प्री जो आपको होगा, प्री जो आपका होगा, सिंपल समझिएगा डियर स्टूडेंट, प्री जो आपका होगा वो कितने मार्क्स का होगा, कहेंगे सर 200 मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का होगा?
प्री आपका 200 मार्क्स का होगा और उसमें आपका जो कटअप जाए 140, 150 अप्रोक्स कटअप जाता है, 140, 150, यानी आपको 75 प्लस लाना है। जनरल वालों का कभी-कभी 155 60 भी चला जाता है। तो ये आपका प्री हो गया, ये आपका पहला एग्जाम हो गया। और इस पहले एग्जाम को आपका सिलेबस मैंने आपको नॉर्मली बताया कि 25 मैथ, 25 रीजनिंग, 25 GK/GS और 25 इंग्लिश, 25 चक हो गए भाई 100, 100 क्वेश्चन दो दो नंबर के दो सौ सा-, दो सौ मार्क्स का आपका जाएगा। और 200 में आपका जो भी कट ऑफ है, ठीक है ना, कट ऑफ प्री का, ठीक है ना, नॉर्मली अगर मान ले तो कम से कम आपको 150 प्लस तो करना ही पड़ेगा एवरेज। अगर आप एस टी एस सी से है तो 140, 135, 130 पे भी काम चल जाएगा। चलिए अब बात करें दूसरे एग्जाम की। अगर बात करें हम मेंस की, प्री होने के बाद आपको एक मेंस का पेपर देना पड़ेगा। मतलब ये दो, यहाँ पे दो एग्जाम, यहाँ देखिए मैथ और रीजनिंग का बोलबाला है जी। मैथ के 30 सवाल होंगे मेंस में, रीजनिंग के भी 30 सवाल होंगे और टोटल 30 30 कितने हो गए, टोटल हो गए 60 सवाल। और हर सवाल 3-3 नंबर का होगा, यानी प्री मेंस में आपको 180 नंबर का मैथ रीजनिंग, जिसकी तैयारी हम आपको लगातार करवा रहे हैं DREAM COMPETITIVE CLASSES पर, ठीक है। तो आपको 180 नंबर जो है वो मैथ का और रीजनिंग का पूछा जाएगा। 30 मैथ, 30 रीजनिंग, 60 सवाल, 60 180। अच्छा, ये, ये भी आपको जो है एक घंटे में 30 30 60 सवाल को एक घंटे में सॉल्व कह रहे हैं, 1 आवर फॉर ईच सेक्शन। ये सेक्शन 1 है, यहाँ सेक्शन 2 होगा। मतलब ये 60 सवाल के लिए आपको कितने समय दिए जाएंगे, एक घंटा दिया जाएगा प्रत्येक सेक्शन के लिए, एक एक घंटा। अब एक घंटा इसके लिए भी दिया जाएगा। दूसरे सेक्शन की बात करें तो इंग्लिश के 40 सवाल पूछे जाएंगे और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जनरल अवेयरनेस, जिसको GK/GS बोलते हैं, जीए बोला जाता है जनरल अवेयरनेस को, यहां 20 सवाल पूछे जाएंगे, 40 20 60 और 60 तिया, फिर से 3 नंबर का एक सवाल रहेगा 180। यानी आपका जो मेंस होगा, जैसा कि हमने अभी बोला था कि आपका जो प्री होगा वो 200 अंकों का होगा, कट ऑफ आपका 150 प्लस ही मानकर चलिए। अगर बात करें मेंस की तो ये आपका 360 होगा। लेकिन एक चीज और देखिएगा, एक आपको नीचे और दिखेगा, क्या आपको दिख रहा है, सेक्शन 3 कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल। ये यहां से आपको 15 सवाल पूछे जाएंगे कंप्यूटर के, लेकिन ये आपका इससे कट ऑफ का कोई लेना देना नहीं है। 15 सवाल 3-3 नंबर के और 45 नंबर पूछे जाएंगे और इसमें आपको बस सिर्फ पास करना है। एवरेज वही दस, दस नंबर लाना है, मतलब तीन चार सवाल अगर आपका अच्छे से स-, चार से पांच सवाल अगर आप सही से कर देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। मतलब इसमें जो है ना, इसमें ये 360 के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसमें बस क्या होना है, आपको पास होना है। क्यों? क्योंकि भाई कंप्यूटर पे ही वर्क करोगे और कंप्यूटर का नॉलेज नहीं रहेगा तो फिर SSC CHSL में जाकर करोगे क्या? तो सिंपल बात है, कंप्यूटर नॉलेज के 15 सवाल पूछे जाते हैं, तीन तीन नंबर के, यानी 45 नंबर का SSC CHSL में आपको पूछा पूछा जाएगा कंप्यूटर। लेकिन इस ये कट ऑफ में नहीं जुड़ता है, इसमें सिर्फ पास होना है, इसमें सिर्फ क्या होना है, पास होना है। वही लगभग में द-, बारह, दस बारह नंबर आपको अगर ले आते हो तो पास हो जाओगे आप, ठीक है ना। तो ये पूरा शेड्यूल समझ गए, प्री का शेड्यूल समझ गए कि प्री में 25 मैथ, 25 REASONING, 25 GK, 25 इंग्लिश, 100 सवाल, 100 सवाल, 200 क्वेश्चन, दो, दो, दो अंक का, तो 200 अंक का, और 200 में आपको कम से कम 150 लाओगे तो आपका कट ऑफ होगा। अगर, अ, S T S C E B C से हो तो थोड़ा कम भी लाओगे तो चल जाएगा काम। दूसरे में बात करें मेंस में, ठीक है ना, तो मेंस में आपको 30 मैथ, 30 REASONING, 180, 40 इंग्लिश, 20 GK GS, अ, 60 या फिर 180, 180 और 180, यानी आप एकदम सिम-, सिंपल समझ चुके हो कि प्री में आपको 200 में आपका मतलब 200 अंक पूछे जाएंगे, मेंस में आपके कितने मार्क्स पूछे जाएंगे, मेंस में आपका 360 नंबर, 360 पे मार्क्स रहेगा, और इसमें कट ऑफ वही लगभग अप्रॉक्स 300, 290 करके बच्चों का कट ऑफ जाता है, ठीक है ना, एवरेज। यहां तक समझ में आ गया, प्री समझ में आ गया, मेंस समझ में आ गया। अच्छा, इसमें अब बात करें कुछ आगे, ये समझ गए। अच्छा, ये सेक्शन 3 है, ठीक है ना। ये दो, जब आप प्री और मेंस होगा तो आपको पता है कि आप कंप्यूटर वाला वर्क करने जा रहे हो, ठीक है, data entry operator, lower division clerk, तो ये सारी चीजें जो है ना, इसके लिए आपको दूसरे सेक्शन में क्या करना है, सेक्शन 3 में skill test and typing test module, आपको टाइपिंग देना होगा, और टाइपिंग आपका लगभग 15 मिनट का, देखिए पार्ट बाई पार्ट, यहाँ भी 15 मिनट का, यहाँ भी 15 मिनट का, 10 मिनट, मतलब पोस्ट के हिसाब से किस पोस्ट में कौन सा डिपार्टमेंट आपका गया है उस हिसाब से आपको टाइपिंग देना है। टाइपिंग की स्पीड अप्रोक्स मानकर चलिए कि कम से कम 30 प्लस तो होना चाहिए। अब आपकी मर्जी का आप उसको हिंदी में करते हो या अंग्रेजी में, दोनों ऑप्शन रहेगा, इंग्लिश में तो इंग्लिश में, हिंदी में तो हिंदी में, लेकिन एवरेज 30 प्लस आपको टाइपिंग में लाना पड़ेगा नंबर। 30 प्लस करोगे तो आपका जो है सिलेक्शन पक्का है। इतना होने के बाद अब आपके पास 3 विकल्प आएंगे, क्योंकि पूरे एलडीसी में, पूरे सीएचएसएल में 3 पोस्ट ही है मात्र। एक आपका जिसको हम लोग बोलते हैं एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क, दूसरा होता है डीईओ डाटा एंट्री ऑपरेटर, और तीसरा होता है जेएसए जूनियर सेक्रेटेरिएट और असिस्टेंट। लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण कौन है? अगर आपका डीईओ में होता है, देखो है तो तीनों अपने आप में बहुत अच्छा, किसी में भी हो आपको जाना ही है, लेकिन चाहत रखिए कि काश हमारा डीईओ में हो जाए, क्योंकि यहाँ पर जो है ना बहुत सारा सोर्स आपका खुल जाएगा। बात समझ रहे हो ना? हाँ, ये बहुत सारे सोर्स आपके खुल जाएंगे। तो अगर आपका डीईओ में होता है, सैंतीस सौ बारह पोस्ट 2014 में आया है, सिलेक्शन लेना है तो आप हमारा मैथ और रीजनिंग का फाउंडेशन बैच ले लीजिए। हमारे एप्लीकेशन DREAM CLASSES OFFICIAL पर है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्ले स्टोर पर ऐप अवेलेबल है DREAM CLASSES OFFICIAL, जिसमें हम आपको मैथ भी पढ़ाएंगे, रीजनिंग भी पढ़ाएंगे, और भी टीचर हैं जो अलग अलग सब्जेक्ट के हैं। तो सिलेक्शन लेना है तो आप हमारे एप्लीकेशन से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। 2014 में सैंतीस सौ बारह वैकेंसी है, सैंतीस सौ बारह पोस्ट है। मैंने बोल दिया है कि तीन, तीन पोस्ट है, एक एलडीसी लोअर सीजीएल में बावन पोस्ट है, लेकिन सीएचएसएल में तीन पोस्ट है। Lower division clerk LDC, data entry operator DEO और जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट जिसको हम लोग जेएसए बोलते हैं। चाहत कहाँ रखना है कि नहीं, हमें डीईओ लेना है, डाटा एंट्री ऑपरेटर, ठीक है। तो ये अच्छा, आपका जॉब कहाँ लगेगा भाई? मैं आपको एक लाइन में बोल दूं कि आपका जो जॉब है वो मंत्रालय में होगा जी। अब जहां जहां मंत्रालय रहेगा वहां वहां आपको जॉब होगा। दिल्ली में भी है, पटना में भी है, सब जगह है, ठीक है ना, बड़े बड़े शहरों में। लेकिन आप सीजीएल वालों के नीचे रहोगे, आप जूनियर क्लर्क रहोगे और वो लोग सीनियर रहेंगे, ठीक है, ठीक है। आप जूनियर रहोगे, वो लोग सीनियर रहेंगे। सैलरी की बात करें तो मैंने आपको एक लाइन में बता दिया कि थर्टी थाउजेंड से आपकी सैलरी शुरू होगी, थर्टी थाउजेंड प्लस, और ये कहीं भी जा सकती है, वन लाख तक भी जा सकती है, ठीक है। वो आपके काम पे और आपके उसके ऊपर डिपेंड करेगा, पोस्ट के ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन हाँ, एवरेज तीस से पैंतीस हजार से शुरुआत होती है इनकी, ठीक है। तो ये जो वीडियो है, अगर आपको अच्छा लगा कि CHSL क्या है, अगर हम आपको पूरा पूरा समझा पाए कि सर CHSL होता क्या है, कौन कौन से पोस्ट, पोस्ट कौन कौन सा है, योग्यता क्या होनी चाहिए, सैलरी, SYLLABUS, SYLLABUS भी बता चुके हैं हम आपको, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, सारी चीजें हम ये भी बता चुके हैं कि कट ऑफ कितना जाएगा। तो ये वीडियो आप लाइक और शेयर और हमारे फाउंडेशन बैच के साथ अगर आप जुड़ते हैं तो ये सारी चीजें आपको कंप्लीट कर दी जाएगी। और फाइनली इस फाउंडेशन बैच में सिर्फ हम ही पढ़ा रहे हैं, तो आप हमारे साथ जुड़िए मैथ रीजनिंग के लिए। पच्चीस में पच्चीस और उधर साठ में साठ, ठीक है, पचास में पचास और साठ में साठ, क्योंकि प्री में आपको पचास मैथ रीजनिंग, पच्चीस पच्चीस मैथ, पच्चीस रीजनिंग, और मेंस में आपको साठ तीस मैथ तीस रीजनिंग, तो दोनों में फुल गारंटी के साथ अगर आप हमारे साथ जुड़ते हैं। ओके, वीडियो अच्छा लगे लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। ओके।